बिस्मिल्ला रह्मान रहीम, अस्सलाम अलेकूम, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे चैप्टर पार्शियल फ्रेक्शन का क्वेस्टिन नंबर थ्री, क्वेस्टिन नंबर थ्री यहां पर हमें गिवन है, तो हम इसको पार्शिल फ्रेक्शन अप्लाई करके सिंप्लिफ plus eq उस ब्रेकेत और सेकेंड ड्रेकेट में 1 plus sqr और पर भीสқवायर गिवन है तो जब इस तरह से qura veq equation भी आपको given हो और आपको यहांपर लिखने तो फरस्स तो हम 1 plus sqr लिख देंगे constant u देंगे फिर हम यहांपर लिखेंगे b x plus c क्योंकि यहाँ पर denominator में आपको यहाँ पर quadratic equation given है 1 प्लस x square quadratic equation है तो हम में यहाँ power भी क्योंकि given है तो हम इसको two times लिखेंगे फिर हमने लिखा dx plus e divided by अब हम लिखेंगे 1 प्लस x square और whole पर square now हमने इसको आगे continue solve करना है तो यहाँ पर आप notice करें कि given है आपको denominator में 1 प्लस x और given है 1 प्लस x square पर whole पर square तो हम यहाँ पर अगर multiply कर दें 1 प्लस x first bracket में और second bracket में 1 प्लस x square पर square इससे अगर हम both sides पर multiply से हम करेंगे तो हमारा यह question जो है simplify हो जाएगा अब देखें यहाँ पर लिखा हुआ x square numerator में मैंने लिख दिया और उपर मैंने यही 1 प्लस x और 1 प्लस x square पर whole square यह लिख दिया divided by 1 प्लस x और second bracket में 1 प्लस x square पर square यह लिखा is equal to अब आपने यहाँ पर इस term को a से भी multiply करना है और second bx plus c से भी और dx plus c से भी तो a के साथ मैंने यह दोनों brackets लिख दिया और divided by 1 प्लस x अब मैंने next में यह काम किया कि bx plus c तो लिखा हुआ है first bracket में और इसके साथ मैंने multiply इन दोनों brackets को कर देना है और third यहाँ पर numerator है यानि bx plus c divided by 1 प्लस x square यह मैंने लिख दिया यहाँ पर अब third है यहाँ पर plus dx plus e लेकिन उसके साथ हम क्योंकि 1 प्लस x और 1 प्लस x square multiply कर रहे हैं तो पहले दोनों brackets लिखे फिर हमने यहाँ पर dx plus e लिख दिया divided by 1 प्लस x square पर square, whole पर square अब यह हमारी इस तरहां से equation बन गए अब देखें इसमें simplify करना है तो जो cancel होता ना जरारे उसे cancel कर लें यानि यहाँ पर दोनों cancel होगा bracket तो x square रह जाएगा फिर उसके बाद यहाँ पर अगर हम देखें तो 1 प्लस x और उपर 1 प्लस x है तो यह दोनों हमने cancel कर देना है तो यहाँ पर यह हो जाएगा a और फिर bracket में 1 प्लस x square पर whole पर square फिर प्लस का sign अब यहाँ पर देखे हैं दोनों में 1 प्लस x square पर square है तो एक बार cancel हो जाएगा और एक बार remaining होगा तो मैं लिखा 1 प्लस x पर लिखा 1 प्लस x square और नेक्स लिखा bx plus e bx plus c अच्छा अब यह दोनों cancel हो जाएगे यानि 1 प्लस x square पर whole square 1 प्लस x square पर whole square दोनों cancel तो यहाँ पर आजाएगा एक bracket में 1 प्लस x और second bracket में dx plus e तो इस तरह से equation form हो गई अब हमने यहाँ पर next step यह करना है कि हमने इसको simplify करना है ठीक है तो first हमने x square को as it is लिख देना है x square को as it is लिख देंगे पहले मैंने इसको equation 2 का नाम दे दिया और उपर यहाँ पर इस equation को मैंने equation 1 का name दे दिया तो यहाँ पर equation 2 भी form हो गई है और इसके बाद अब हम यहाँ पर इसको solve करेंगे by considering 1 प्लस x is equal to 0 तो x की value यहाँ जाएगी minus 1 अब हमने किया put x is equal to minus 1 in equation number 2 equation number 2 में हमने put कर देना है minus 1 को तो हमारे पास constants आना start हो जाएगी यानि minus 1 लिखा और पर square is equal to फिर ए लिखा अब यहाँ पर 1 है plus फिर x square है bracket बनाया फिर 1 फिर plus फिर bracket में minus 1 पर square और whole bracket पर square फिर plus फिर है 1 plus x तो यहाँ पर 1 तो as it is रहेगा और फिर x की जगह पर हम रख देंगे minus 1 अब next है हमारे यहाँ पर bracket 1 में 1 plus x square तो 1 की जगह 1 फिर plus और minus 1 लिखकर उपर लगा देंगे square फिर हमारे पास है b x plus c तो b को तो हम as it is लिख देंगे constant है और x की जगह minus 1 फिर plus और फिर c लिख देंगे bracket close फिर हम लिखेंगे अब प्लस फिर लिखा 1 फिर plus फिर minus 1 x की जगह bracket close फिर bracket लिखा d x की जगह minus 1 फिर plus फिर e bracket close यानि यहाँ पर मैंने x की जगह पर minus 1 पुट कर दिया equation number 2 में तो ऐसा करने से minus 1 पे square solve के 1 हो गया फिर e लिखा फिर 1 plus minus 1 पे square 1 हो जाएगा और whole पे square अब plus 1 minus 1 यह हो जाएगा 0 और 0 जब इससे multiply होगा तो इस सब bracket 0 हो जाएगे और next यहाँ पे plus फिर 1 minus 1 यह भी 0 हो जाएगा और 0 जब multiply होगा तो third वाली भी trump पुरी 0 अब क्यों हो जाएगा a और 1 plus 1 पे 2 है उपर square 1 is equal to a और 2 का square 4 तो 4a आजाएगा अब a की value हमें find हो गई है यानि 1 upon 4 a की value find हो चुकी है constant हमें a मिल गया है जो 1 upon 4 के equal है अब हमने equation number 2 को simplify करना है और उसके बाद हम equating method solve करेंगे तो यहाँ पर मैंने equation 2 को लिखा पहले अब इसको हमने simplify करना है अब simplify करने के लिए पहले मैं x square as it is लिखा is equal to a लिख दिया as it is अब 1 plus x square पर whole square यह formula बन रहा है a plus b का whole square वाला तो first term यानि one का square plus two formula का फिर bracket में one फिर bracket में x square फिर plus फिर x square पर square यह बुरा formula उपिन हो गया फिर plus अब यह दोनों है तीन brackets हैं जिने हमने multiply करना है तो मैं यह काम करूँगी यहां पर कि मैंने पहले यहां पर one लिखा और bracket में one plus x square लिखा फिर x लिखा फिर bracket में one plus x square यानि starting two brackets मैंने multiply किये और bx plus c को as it is लिख दिया इसके बाद next यहां पर plus और फिर अब मैंने इन नीचे third term को दोनों brackets को इनको भी simplify करना इसे तरह तो one लिखा मैंने पहले और dx plus e पूरा bracket लिख देना है क्योंकि हम इन दोनों brackets को multiply कर रहे हैं तो multiply करने के लिए हम यही करता है कि first bracket की first term और second bracket यानि dx plus e फिर उसके बाद plus x लिखा मैंने first bracket की second term x और उसको भी second bracket यानि dx plus e से multiply कर दिया अब हमने next step में यहाँ पर इसको x square is equal to e लिखा फिर इसके बाद यहाँ पर इसको solve किया नहीं कि 1 का square 1 फिर plus 2x square फिर plus x4 bracket close फिर plus का sign अब हमने इसको solve करने है simply by one multiply one one फिर one multiply x square फिर plus x and plus x cube bracket close और bx plus e यानि bracket को ऐसी लिख दिया फिर plus फिर one multiply dx dx plus e फिर plus फिर dx square फिर plus ex या फिर हम xc जैसे भी लिख सकते हैं तो यह यहाँ पर एक step और solve हो गया है हम इसको simplify कर रहे हैं अब हमने next में हमने इसे क्या किया कि हमने लिखा x square फिर is equal to a लिखा फिर मैंने इसको plus 2a x square a से multiply कर रहे हूं फिर ax4 यानि a से पुरा bracket multiply हो चुका है फिर plus का sign अब यह दोनों brackets multiply करने हैं तो इसके लिए मैंने यहाँ पर पहले बी लिखा x लिखा और bracket में 1 plus x square plus x plus x cube लिख दिया फिर plus c लिखा फिर पूरा bracket 1 plus x square plus x plus x cube लिख दिया फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर plus और फिर dx plus e plus dx square plus xe यह पूरा bracket लिख दिया यानि अब हमें सेकेंड क्रम को मजीद simplify करने हैं तो पहले x square फिर is equal to a plus 2ax square plus ax4 फिर प्लस अब यह multiply हुआ तो यो गया bx फिर b plus cos bx cube फिर plus cos bx square फिर plus cos bx square फिर plus cos bx x square फिर plus cx फिर plus cx cube और लास्ट हमने यह dx plus e plus dx square plus ex as it is हमने कॉपी कर दिया है अब हमने next step यह करना है कि हमने यहाँ पर इसको अरेंच करना है यानि हमें यहाँ पर like drums है उनको लिखना है पहले x4 की drums लिख लेंगे हम फिर x3 की drums लिख लेंगे उसके बाद x2 की फिर x की और पिर constants so arrange करते हैं हम यहाँ पर पहले मैंने लिखा यहाँ पर x square फिर a x4 फिर plus b x4 तो यहाँ पर इसमें से मैंने common लिया x4 को a plus b bracket में आ गया फिर plus फिर x cube common ले लिया तो bracket में b plus c आ गया फिर मैंने यहाँ पर x square common लिया तो यहाँ पर bracket में आ जाएगा 2a plus b plus c and plus d bracket close फिर यहाँ पर मैंने x common ले लेना है तो bracket में आ जाएगा b plus c plus d and plus e bracket close फिर लिखा plus a plus c and plus e इसको मैंने कह दिया equation number 3 अब यहाँ पर हम comparing method start करेंगे यानि x4 की drums दोनों साइट पर फिर x3 की drum दोनों साइट पर compare करेंगे और हमें constants मिलते जाएंगे comparing coefficients of x4 x3 x2 x1 and x0 यानि constant so यहाँ पर मैं पहले start करती हूँ वगर notice करें x4 इस साइट पर कुछ भी नहीं है और इस साइट पर x4 bracket में a plus b given है a हम find कर चुका है यानि one upon four तो यहाँ पर अब मैं लिखूंगे सबसे पहले zero क्योंके left hand पे तो zero ही है x4 की कोई value नहीं है तो यहाँ zero लिख देंगे जिख पर two फिर x4 और bracket में a plus b लिख देंगे अब यहाँ पर a की value हमें मालूम है a equal है one upon four के zero से x4 divide होगा तो यह तो zero हो जाएगा यहाँ पर left पे आके a की जगा one four लिखा फिर plus फिर b अब लिख दिया मैंने zero फिर one upon four फिर plus b फिर b की value आ जाएगी यहाँ पर minus one upon four क्योंके इसे हमने दूसरी side पर shift किया तो यह positive था तो negative में आ गया तो यहाँ पर हमें constant b b मिल गया है पहले हमें a find हम कर चुके थे अब हमने b b find कर लिया अब यहाँ पर हम coefficients compare करेंगे x3 के x3 भी दूसरी side पर देखें तो left पे zero ही है और right पर यहाँ x3 लिखा और bracket में b plus c अब हमने लिखा zero क्योंके x3 से divide होगा तो zero कर देगा इसे और यहाँ पर b plus c तो यह हो जाएगा zero is equal to b की place फे minus one upon four plus c और c की value आ जाएगी plus में हो जाएगा यानि one upon four a, b, c तीन constants हमें मालूम हो चुके हैं अब हमने next d find out करना है तो d find out करने के लिए हमने यहाँ पर x square को equate किया left पर भी x square और right पर भी दोनों cancel हो जाएगे तो one आ जाएगा is equal to और यह bracket पुरा two a plus b plus c and plus d as it is लिख देंगे अब यहाँ पर हमें constant a भी मालूम है जो equal है one upon four के तो हम यहाँ पर a को replace कर देंगे one upon four से और फिर उसके बाद हमें b की value भी मालूम हो चुकी है b की value हम put कर देंगे यानि b की value हमें अभी constant हमने find किया minus one upon four फिर plus c की value भी हमने find कर ली one upon four and plus d अब यहाँ पर हमने इसको simplify किया to one's are two and two two's are four तो is equal to के बाद आगया one upon two फिर plus minus minus one upon four फिर plus one upon four and plus d अब minus one upon four and plus one upon four cancel हो जाएगा और यहाँ पर one फिर minus one upon two is equal to d अब यहाँ पर हम इसका LCM solve कर लेंगे यानि यहाँ two आजाएगा denominator में और d की value find करने के लिए यहाँ पर कुछ नहीं तो one है जब हम इसको simplify करेंगे तो two minus one आजाएगा और d की value आजाएगी यहाँ पर one upon two solve होने के बाद तो इस तरह से हमारा constant d भी find हो गया है a, b, c, d हमने find कर लिया है अब हमें find करना है e तो हम यहाँ पर constant को दिखेंगे constant यहाँ पर left पर तो यहाँ पर constant zero है और e, e find करने के लिए हमने constant लिया a plus c plus e यह वाला part तो इसको हमने यहाँ पर लिखना है zero is equal to a plus c plus e तो मैं इसको यहाँ पर copy कर रही हूँ फिर इसके बाद यहाँ पर हमें find हो चुकिए value a की हमें find हो चुकिए value c की तो हमने value को put करना है a की जगा 1 upon 4 c की जगा भी 1 upon 4 और e quesitas लिख देना है अब हमने इसको e को find out करना है तो यहाँ पर मैं इसको simplify करूँगी यानि denominator नीचे 4 आ गया e को as it is लिखा है तो इसको solve किया तो यह जाएगा 1 plus 1 तो answer आ जाएगा 2 divided by 4 plus e फिर इसको cancel करेंगे 2 1s are 2 and 2 2s are 4 तो 1 upon 2 आ जाएगा तो e की value यहाँ पर आ जाएगी 2 1s are 2 2 2s are 4 यानि minus 1 upon 2 e is equal to minus 1 upon 2 तो हमने constant e को भी find out कर लिया है अब हमारे पास a, b, c, d, e यह सारे constants मिल गए तो हम इन तमाम constants को put कर देंगे equation number 1 में put constant a, b, c, d and e in equation 1 यहाँ पर यह इस तरह से होगा कि हम इसे लिख देंगे a की जगा पर 1 upon 4 b की जगा minus 1 upon 4 x, c की जगा 1 upon 4 d की जगा 1 upon 2 और e की जगा भी minus 1 upon 2 अब इसको simplify करेंगे common लेने के बाद 1 upon 4 4 नीचे आजाएगा इस तरह यहाँ पर common लेंगे 1 upon 2 को और 2 इस तरह नीचे आजाएगा so finally यह हमारा answer है thank you for watching Allah Hafiz जगा जगाएगा